Hello guys, welcome back to my new pre market video. आज है हमारा Bank Nifty का एक्सपायरी एंड डेट है आज थर्टीन्थ ऑफ मार्च। कल का दिन काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल था, लेकिन उसमें भी हमने आपको ट्रेड कराया, हमारे मेंबर्स ने भी अच्छा पैसा बनाया। तो जल्दी से आपको दिखाता हूँ मैं कुछ, उसके बाद हम बात करेंगे कि मॉर्निंग में क्या आपके लिए बेहतर रहेगा, किस तरीके से आप प्लान कर सकते हैं। तो ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, 1.7 के सब्सक्राइबर है, मैं बोलूँगा इसको जाके अभी ज्वाइन करिए। यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी हमारी ट्रेड्स, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट, हम क्या ट्रेड देते हैं, उनमें क्या उनका प्रॉफिट बनता है, क्या नहीं बनता है, ये सब कुछ आप इधर देख सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पर मिलती है स्कैल्पिंग। कल की हमारी सबसे बड़ी ट्रेड जिसका 400 का प्रीमियम था, हमने स्ट्राइक प्राइस लिया था 47,900 का पुट मॉर्निंग में 10:30 बजे, एंड ये स्ट्राइक प्राइस गया था 400 से 1000। ठीक है, तो बढ़िया कैप्चर हुआ था और आप लोग को भी हमने बढ़िया ट्रेड दिया था। अब बात करें अगर ग्लोबल मार्केट की, तो यूएस का मार्केट देख लेते हैं थोड़ा। नैस्डैक काफ़ी अच्छा क्लोजिंग दिया, 1.54% अप, और अगर डाउ जोन्स की बात करें तो वो भी 0.6% अप दिखा रहा है। गिफ्ट Nifty की बात करें तो देख लेते हैं कहाँ पर है गिफ्ट Nifty. एक मिनट रिफ्रेश करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो गिफ्ट Nifty हमें ऑलमोस्ट अभी फ्लैट दिखा रहा है 22,460 के आसपास। हम कहाँ पर हैं, 22,335, यानी कि हम flat to gap up open हो सकते हैं। हमें भी यही चाहिए कि हम flat to gap up open हों। अब इम्पोर्टेंट लेवल ध्यान से देख लो, मॉर्निंग में क्या कर सकते हैं हम और क्या हो सकता है। ठीक है, ओके। सो अभी हमें 22,335 पे हम चाहते हैं हमारा मार्केट 22,400 के नीचे ओपन हो और 22,320 के ऊपर ओपन हो, यानी कि इस रेंज में हम चाहते हैं मार्केट हमारा ओपन हो। Then यहाँ पर मार्केट साइडवेज हो, साइडवेज मार्केट होके अगर फॉल करेगा तो हमको एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगी डाउन साइड के लिए। डाउन साइड हमारा मार्केट आ सकता है 22,250 तक आराम से, यानी कि जो लोअर लेवल हिट किया है मार्केट यहाँ तक आने की कोशिश करेगा दोबारा से एक बार रीटेस्ट करने के लिए। अगर ये फेल हो जाता है तो फिर हमको 22,200 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं for the down side. Upside की बात करें तो 22,400 के ऊपर मोमेंटम मिलेगा। उससे पहले हम थोड़ा सा देखेंगे, समझेंगे कि कॉल साइड जाना भी है हमें या नहीं जाना है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Bank Nifty के बारे में। तो Bank Nifty में हमने कल आपको एक बढ़िया ट्रेड बताया था 47,200 के नीचे पुट में जाने के लिए। तो अगर आपने उधर लिया होता तो आप देख सकते हैं कि आपको 300 पॉइंट का फॉल मिलता विद इन अ मिनट, समझ रहे हो। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो सैंतालीस हज़ार दो सौ एक इम्पोर्टेंट लेवल है हमारे लिए। मार्केट 47,200 तोड़ेगा, वापस से मार्केट 47,000 तक जाने की कोशिश करेगा एंड 46,900 तक जाने की कोशिश करेगा, यानी कि लोअर लेवल्स तक। ठीक है, वो हमारा मॉर्निंग प्लान हो सकता है। अपसाइड की बात करें तो जब तक हमारा मार्केट 47,500 के ऊपर नहीं निकलता है, हम थोड़ा सा देखेंगे, समझेंगे कि कॉल सेट कब जाना है। अगर हम 47,500 के ऊपर निकलते हैं तो फिर हमारे टारगेट 47,800 यानी कि डे हाई के हो सकते हैं। उसके लिए हम प्लानिंग करेंगे किस तरीके से, वो आपको टेलीग्राम पर पता चलेगा। तो जाओ जल्दी से ज्वाइन करो टेलीग्राम एंड प्रूफ आपको दिखा रखे हैं, पैसा बन रहा है, लेकिन वही है सिस्टमेटिक वे में ही पैसा बनेगा। आपको बनाना है तो ज्वाइन करो, नहीं बनाना है तो बस वीडियो देख के स्किप कर दो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना मेरे से पूछ लो। मिलते हैं आप लोग को नौ बजे टेलीग्राम पर। Thank you so much.